बहुत बार ये कॉमन सवाल होता है कि सर 10th पास वालों के लिए कोई सरकारी नौकरी है क्या? तो जी हाँ, इस बार 10th पास वालों के लिए सरकारी नौकरी आई है, वो भी टोटल वैकेंसी 25,271 वैकेंसी के साथ। तो इस वीडियो में हम इसी के बारे में चर्चा करेंगे, नोटिफिकेशन के बारे में पूरी चर्चा करेंगे कि कितनी वैकेंसी है, कौन-कौन अप्लाई कर सकता है, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, एज लिमिट, एजुकेशन क्वालिफिकेशन तो पता चलेगा कि 10th पास वाले अप्लाई कर सकते हैं, और सिलेक्शन प्रोसीजर क्या रहेगी और इंपॉर्टेंट डेट्स क्या रहेगी, पूरी जानकारी मिलेगी इसी वीडियो। तो चलिए शुरू करते हैं। सो SSC GD 2021 का Recruitment Notification बाहर आ चुका है, यानी कांस्टेबल का रिक्रूटमेंट है in Central Armed Police Forces, NIA, SSF and Rifleman in Assam Rifle Examination 2021, in short SSC GD 2021 का Recruitment Notification. ऑनलाइन एप्लीकेशन कब तक देना है? तो 17/7 से शुरू होके आपको 31 अगस्त 2021 के रात 11:30 बजे से पहले आपको ऑनलाइन आवेदन दे देना है। फ़ी पेमेंट ऑनलाइन कब तक कर सकेंगे? तो ऑनलाइन फ़ी पेमेंट की लास्ट डेट है 2 सितंबर 2021 रात को 11:30 बजे तक। आपको ऑफलाइन चालान जनरेट करना है तो ऑफलाइन चालान जनरेट करने की लास्ट डेट है 4 सितंबर 2021 रात को 11:30 बजे तक। और आपको चालान जो पेमेंट करना है बैंक के द्वारा, तो बैंक के वर्किंग आवर में लास्ट डेट है 7 सितंबर 2021, यानी 7 सितंबर 2021 के बैंक वर्किंग आवर के दौरान आप अपना ऑफलाइन चालान, अ, सबमिट कर सकते हो। पूरी चर्चा करेंगे, आगे बढ़ते हैं। फिलहाल कितनी वैकेंसी है, तो टोटल वैकेंसी अगर आप देख पाओगे तो बीएसएफ में आपको 6113 दिख जाएगी, सीआईएसएफ में दिख जाएगी। कुल मिला के अगर आप मेल के लिए वैकेंसी देखेंगे तो 22,424 है और फीमेल के लिए वैकेंसी देखोगे कुल मिला के 2,847 है। दोनों को एडिशन कर लोगे तो आपकी टोटल वैकेंसी मिल जाएगी 25,271। ये है टोटल वैकेंसी। काफ़ी मतलब काफ़ी ज़्यादा एक्सपेक्टेड थी बट उससे कम, अ, डिक्लेयर हुई है, बट क्या करें, जो भी है इतनी वैकेंसी डिक्लेयर हुई है। एज लिमिट क्या रहेगी, तो 18 साल से 23 साल के बीच में जो जो होंगे और मिनिमम 18 इयर्स मैक्सिमम 23 इयर्स वाले भी अप्लाई कर पाएंगे। 1 अगस्त 2021 के अनुसार आपको एज लिमिट देखनी रहेगी, यानी 1 अगस्त 2021 के दिन आपके 18 साल कंप्लीट है तो भी आप अप्लाई कर सकते हो, आपके 23 साल कंप्लीट होने, अ, मतलब 23 साल तक है तो आप अप्लाई कर सकते हो। या फिर बर्थ डेट की बात करूँ तो कैंडिडेट जो है वो इस बर्थ डेट से पहले बॉर्न हुआ नहीं होना चाहिए और इस डेट बर्थ डेट के बाद बॉर्न हुआ होना नहीं चाहिए। आपको ये दोनों डेट के बीच में ही कैंडिडेट का बॉर्न हुआ होना चाहिए। दोनों डेट इंक्लूसिव है, यानी इस डेट पे बॉर्न हुआ है तो भी चलेगा, इस डेट पे बॉर्न हुआ है तो भी चलेगा, परंतु इसके, इससे पहले और इसके बाद में बॉर्न हुआ वाला नहीं चलेगा। समझ में आ गई बात। मिनिमम एज 18 है, मैक्सिमम एज 23 है। अब कुछ कैटेगरी वालों को एज रिलैक्सेशन भी मिलता है, यानी मैक्सिमम एज 23 है बट एस सी एस टी वालों की पाँच साल का एज रिलैक्सेशन मिलता है, तो 23 प्लस फाइव लगा देंगे तो कितना हो जाएगा 28, तो एस सी एस टी वाले 28 तक दे सकते हैं। उसी प्रकार से ओबीसी वाले को तीन यानी 26 साल तक दे सकते हैं और आप बाकी सारे एज रिलैक्सेशन देख सकते हो। ओके, आगे बढ़ते हैं और एजुकेशनल क्वालिफिकेशन 1 अगस्त 2021 के अनुसार आप 10th पास यानी मैट्रिकुलेशन पास होने चाहिए। आ, कोई भी examination from a recognise board और यूनिवर्सिटी, रिकॉग्नाइज बोर्ड और यूनिवर्सिटी से आप 10th क्लास पास किए हुए होने चाहिए, तो आप इस एग्जाम के लिए एलिजिबल हो। आगे बात करते हैं तो आपको इंसेंटिव मिलेगा एनसीसी सर्टिफिकेट होल्डर्स का। सी सर्टिफिकेट है तो पाँच प्रतिशत मार्क्स, बी सर्टिफिकेट है तो तीन प्रतिशत मार्क और ए सर्टिफिकेट है तो टू प्रतिशत मार्क एग्जामिनेशन का। ठीक है, आगे बढ़ते हैं और जान लेते हैं सिलेक्शन प्रोसीजर क्या है। देखो, सिलेक्शन में सबसे पहले आपको एग्जाम देना है, कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन रहेगा, फिर फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट है, फिजिकल स्टैंडर्ड चेक किए जाएंगे। तो सबसे पहले C B T, C B E यानी कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन की बात करें तो उसमें चार सब्जेक्ट देखने को मिलेंगे। जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग 25 question 25 mark, general knowledge and general awareness 25 question 25 mark, elementary mathematics 25 question 25 mark, English और हिंदी 25 क्वेश्चन 25 मार्क, कुल मिला के 100 क्वेश्चन 100 मार्क्स और 90 मिनट का समय दिया जाएगा यानी डेढ़ घंटा। सारे क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव रहेंगे, ऑनलाइन यानी कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन रहेगा और जी हाँ, यहाँ पे नेगेटिव मार्किंग भी रहेगा, वन फोर्थ नेगेटिव रहेगा, यानी एक क्वेश्चन एक मार्क का तो पॉइंट ट्वेंटी फाइव आपके हर एक रॉन्ग क्वेश्चन के डिडक्ट हो जाएंगे, यानी ये रॉन्ग क्वेश्चन का एक मार्क तो नहीं मिलेगा, परंतु उसके बिहाफ पे जो मार्क्स अर्जित किए हैं वहाँ से पॉइंट ट्वेंटी फाइव डिडक्ट हो जाएंगे। सारे क्वेश्चन आपको English as well as Hindi language में भी देखने को मिलेंगे। और मोड ऑफ सिलेक्शन की बात करें तो आपको ये चीज़ ध्यान रखनी है कि अगर आप E W S, E S M और अनरिजर्व कैटेगरी के हैं तो आपको मिनिमम 35% मार्क्स लाने हैं विदाउट एनसीसी सर्टिफिकेट के। तो इस एग्जाम में आपको 35 मार्क्स तो मिनिमम लाने पड़ेंगे और S C S T O B C वाले को मिनिमम 33 मार्क्स लाने हैं। ये कट ऑफ नहीं है बट ये मिनिमम मार्क आपको लाने हैं ओवरऑल, और वो भी एनसीसी के मार्क्स को एडअप किए बिना। और एनसीसी के मार्क्स सी सर्टिफिकेट के 5 मार्क मिलेंगे, बी सर्टिफिकेट के 3 मार्क मिलेंगे और ए सर्टिफिकेट के 2 मार्क मिलेंगे। ठीक है, तो ये था सीबीई के बारे में। अब आगे बढ़ते हैं और जानते हैं फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट। देखो, फिजिकल एफिशिएंसी में आपको रेस करनी है यानी दौड़ना है। मेल कैंडिडेट को 5 किलोमीटर दौड़ना है वो भी 24 मिनट में, और फीमेल कैंडिडेट को 1.6 किलोमीटर दौड़ना है वो भी 8.5 मिनट में। ये किसके लिए? For candidate other than those belonging to Ladakh region, यानी जो लद्दाख रीजन को बिलोंग नहीं करते उन, उ, तो उन कैंडिडेट के लिए, और जो लद्दाख रीजन को बिलोंग करते हैं उनके लिए मेल कैंडिडेट के लिए 1.6 किलोमीटर साढ़े छः मिनट में और फीमेल कैंडिडेट के लिए 800 मीटर 4 मिनट में, ठीक है। अब आगे बात करते हैं फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट में हाइट के बारे में। तो हाइट आपकी मेल की 1 सेंटीमीटर 170 सेंटीमीटर होनी चाहिए और फीमेल की 157 सेंटीमीटर होनी चाहिए। कुछ रिलैक्सेशन मिलते हैं, आप यहाँ पे देख सकते हो कैटेगरी वाइज रिलैक्सेशन कितना कितना मिलता है। हाइट के बाद आपका चेक किया जाएगा चेस्ट, तो चेस्ट का चेक करना पड़ेगा मेल कैंडिडेट्स का, should have following standard chest measurement unexpanded 80 centimetre होना चाहिए और मिनिमम एक्सपांशन 5 सेंटीमीटर का लगाया जाएगा। और जो रिलैक्सेशन मिलता है वो कैटेगरी वाइज यहाँ पे मेंशन किया गया है, आप देख सकते हो। आगे बात करते हैं तो सिलेबस के बारे में बता देता हूँ। अब यहाँ पे एक चीज़ बता दूँ, और एक मेजरमेंट भी है वेट का, तो वेट मेजरमेंट आपके मेडिकल स्टैंडर्ड के अनुसार होना चाहिए। तो वो हाइट और हाइट के अनुसार आपका जो मेडिकल के अकॉर्डिंग वेट होना चाहिए वो क्राइटेरिया फुलफिल कर लेनी चाहिए। और उसके बाद आपकी मेडिकल एग्जामिनेशन टेस्ट भी होगी, तो आपको मेडिकल एग्जामिनेशन के से भी गुजरना पड़ेगा। सिलेबस की बात करें तो ये रहा syllabus C E computer based examination का, सी बी ई का, जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग का, general knowledge and general awareness का सिलेबस, ये रहा एलिमेंट्री मैथमेटिक्स का सिलेबस और ये इंग्लिश और हिंदी का सिलेबस। तो सिलेबस के बाद पहुंच जाते हैं एप्लीकेशन फ़ीस। आपको जी हाँ आवेदन के लिए सौ रुपया फीस देनी है। अब ये सौ रुपये किसको देनी है? All other candidate except women candidate, यानी वुमन कैंडिडेट के लिए कोई फीस नहीं है। और candidate belonging to SC community, ST community, ex serviceman eligible for reservation are exempted for free fee payment, यानी S C, S T, E S M और वुमेन कैंडिडेट, वुमेन कैंडिडेट हर तरह के वुमेन कैंडिडेट को फीस पे नहीं करनी है, बाकी सभी कैंडिडेट को सौ रुपया फीस पे करनी है। फ़ी पे करने के लिए लास्ट डेट है सेकंड सितंबर 2021 रात के साढ़े ग्यारह बजे। चलान अगर आपको ऑफलाइन चलान, बैंक चलान जनरेट करना है तो उसकी लास्ट डेट है seven September 2021, sorry four September 2021 और चलान आपको पे करना है सेवन सितंबर 2021 से पहले। आगे बढ़ते हैं और इंपॉर्टेंट डेट्स के बारे में बात कर लेते हैं। ऑनलाइन आवेदन देना है 17 जुलाई से लेके 31 अगस्त 2021 तक, यानी ये लास्ट डेट है अप्लाई करने की। ध्यान रहे इससे पहले आप आवेदन तो दे ले दे दे एटलीस्ट। और ऑनलाइन फ़ी पेमेंट करने की लास्ट डेट है सेकंड सितंबर 2021 रात को साढ़े ग्यारह बजे तक। अगर आपको ऑफलाइन चलान जनरेट करना है तो उसकी डेट है 4 सितंबर 2021 रात को साढ़े ग्यारह बजे तक। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करो, शेयर करो अपने दो, मैक्सिमम दोस्तों के साथ, ताकि उनको भी 10th स्टैंडर्ड वालों को पता चले और वो लोग अप्लाई करना चाहे तो आवेदन दे सकते हैं और उसके रिगार्डिंग प्रिपरेशन शुरू कर सकते हैं। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर दो ताकि जब भी मैं आपके लिए नया वीडियो अपलोड करूँ आपको उसका नोटिफिकेशन सीधा मिले।